अब तीन संक्रमितों की जाँच आई निगेटिव, हालात नियंत्रण में, फ़िलहाल लालसोट में नहीं मिलेगी कोई छूट। आप सबसे विनम्र अपील, अपने घरों में रहें, कर्फ्यू व लॉकडाउन का पूरी तरह पालन करें, स्वस्थ रहें। कोरोना संक्रमण से जूझ रहे लालसोट क्षेत्र के लिए अब कुछ उम्मीद की किरण जागी है। पिछले दिनों कोरोना पॉजिटिव 12 मामलों में तीन जनों के नेगेटिव होने से प्रशासन ने भी थोड़ी राहत की सांस ली है। शनिवार को पंचायत समिति सभागार में उद्योग मंत्री द्वारा अधिकारियों की ली गई एक बैठक में अतिरिक्त जिला कलेक्टर लोकेश कुमार मीना ने बताया कि लालसोट क्षेत्र के 12 कोरोना पॉजिटिव मामलों में से तीन जने अब तक नेगेटिव हो चुके हैं। हालात काफी नियंत्रण में है और शेष बच्चे नौ संक्रमितों की जाँच नेगेटिव आने के बाद ही लालसोट से कर्फ्यू हट सकेगा। उन्होंने बताया कि क्वारंटाइन सेंटरों पर मौजूद लोगों में से संक्रमितों के सीधे संपर्क में आने वाले एक दो जनों की रिपोर्ट का इंतजार है। रिपोर्ट मिलते ही एक दो दिन में सभी क्वारंटाइन सेंटरों पर मौजूद लोगों होम आइसोलेशन के लिए भेज दिया जाएगा। उद्योग मंत्री परसादी लाल मीना पहुँचे लालसोट, अधिकारियों के साथ बैठक लेकर की हालात की समीक्षा, राशन वितरण व्यवस्था को लेकर दिए निर्देश। प्रदेश के उद्योग मंत्री परसादी लाल मीना ने शनिवार शाम लालसोट पंचायत समिति सभागार में अधिकारियों की बैठक लेकर कोरोना वायरस से निपटने के लिए किए जा रहे प्रयासों की समीक्षा की। बैठक में उद्योग मंत्री ने अधिकारियों को बताया कि हर इन गंभीर हालात में लोगों को कोरोना संक्रमण से बचाने के लिए पूरे जी जान से जुटी हुई है। ऐसे में अधिकारी भी इस संकट के समय पूरी तत्परता से कार्य करते हुए जरूरतमंदों की मदद करें। उद्योग मंत्री ने अधिकारियों को बताया कि एक मई से आगामी माह की राशन सामग्री का वितरण होगा। इस बार प्रत्येक यूनिट को 10 किलो गेहूँ के साथ प्रति परिवार एक किलो दाल भी मिलेगी। ऐसे राशन सामग्री के वितरण में कोई कोताही नहीं बरती जाए। लालसोट व रामगढ़ पचवारा उपखंड क्षेत्र में राशन डीलरों के यहाँ हल्का पटवारी, सचिव व एक शिक्षक की नियुक्ति की जाए और उनकी मौजूदगी में ही राशन सामग्री का वितरण किया जाए। उद्योग मंत्री ने कहा कि राशन सामग्री वितरण करने में गड़बड़ी करने वालों के खिलाफ तत्काल सख्त कार्रवाई की जाए। उन्होंने पुलिस अधिकारियों को निर्देश दिया कि गड़बड़ी करने वाले डीलरों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करते हुए उचित कानूनी कार्रवाई की जाए। उन्होंने रसद विभाग के अधिकारी को निर्देश दिया कि कुछ जगहों के राशन डीलरों द्वारा गड़बड़ी की शिकायत उन्हें भी मिली है। उद्योग मंत्री ने बैठक में अधिकारियों को निर्देश दिए कि लालसोट नगर पालिका के ग्रामीण वार्डों के राशन डीलरों से उनके वार्ड क्षेत्र में ही वितरण के लिए पाबंद कराया जाए, जिससे लोगों को इधर उधर नहीं भटकना पड़े।
बैठक में उद्योग मंत्री ने अधिकारियों से क्वारंटाइन सेंटरों की व्यवस्थाओं का फीडबैक लेते हुए वहां मौजूद लोगों के खाने पीने के उचित प्रबंध के निर्देश भी दिए। बैठक में उद्योग मंत्री ने जलदाय विभाग के एक सही एन राम लखन मीना को निर्देश दिया कि होदाली, सोनड़, खेडला खुर्द, बगड़ी समेत कई गांवों में व्याप्त पेयजल संकट को दूर किया जाए और जरूरत के अनुसार टैंकरों से भी पेयजल की आपूर्ति शुरू की जाए। बैठक में अतिरिक्त जिला कलेक्टर लोकेश कुमार, अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक अनिल सिंह चौहान, उपखंड अधिकारी जेपी गुर्जर, सरिता मल्होत्रा, तहसीलदार बद्री नारायण मीना, पुलिस सीओ मनराज मीना, विकास अधिकारी योगेश कुमार मीना, ब्लॉक मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर धीरज शर्मा, नायब तहसीलदार भरोसी लाल, नवल किशोर शर्मा एवं सुरेश चंद शर्मा समेत कई अधिकारी गण भी मौजूद थे।
आई है।
स्थिति काफ़ी नियंत्रण में है और एक दो दिन के अंदर अच्छा रहा तो लालसोट कोरोना से मुक्त हो जाएगा और पूरी तहसील में कहीं भी कोई नया केस चार पाँच दिन से, पाँच छः दिन से नहीं मिल रहा है। ये बहुत सुखद बात है और अधिकारियों ने खूब अच्छी मेहनत की है। मेडिकल टीम ने, पुलिस वालों ने, हमारे अन्य हमारे प्रशासनिक अधिकारियों ने, उसके कारण ये सब नतीजा आया है। और मुझे पूरा विश्वास है कि दो तीन दिन में सारे लोग जो क्वारंटाइज है उनको सबको रिपोर्ट, सेकंड रिपोर्ट आते ही सबको रिलीज़ कर देंगे। और जो पॉजिटिव लोग हैं उसमें से भी नौ आदमी अब है, उनकी रिपोर्ट आएगी सेकंड, दूसरी, बाकी सब लोग रिलीज़ हो जाएंगे। बहुत सुखद है कि लालसोट को कोरोना से मुक्त होने जा रहा है।
खाद्य सुरक्षा के जो लाभार्थी थे उनको लेकर पात्र परिवारों को एक मई से हम।
हाँ, एक मई से हर यूनिट को दस किलो गेहूँ, हर एक परिवार को एक किलो दाल, उसके वितरण के लिए समुचित व्यवस्था के लिए कि लोगों को जितनी भी यहाँ दो लाख के करीब यूनिट है उनको सबको मिले और उसके लिए।
घरों में ही मनाई परशुराम जयंती, भगवान परशुराम की पूजा अर्चना। कोरोना वायरस के चलते शहर में जारी कर्फ्यू, ग्रामीण इलाकों में लागू लॉकडाउन की पालना करते हुए विप्र समाज के लोगों ने शनिवार को परशुराम जयंती के मौके पर घरों पर ही पूजा अर्चना करते हुए पूरे संसार को कोरोना महामारी से बचाने की प्रार्थना की। इस मौके पर शहर के परशुराम मंदिर में मंदिर ट्रस्ट एवं ब्राह्मण समाज लालसोट के तत्वावधान में शनिवार को भगवान परशुराम मंदिर में विद्वजनों द्वारा विधिवत मंत्रोच्चारण के साथ भगवान श्री का दुग्धाभिषेक एवं विशेष पूजा अर्चना कर परशुराम जन्मोत्सव मनाया। इस अवसर पर पवन रामेश्वर, पवन राजेंद्र डोब, पवन ओम प्रकाश पुरोहित, पवन पवन शर्मा एवं पवन जितेंद्र मुद्गल मौजूद रहे। इस मौके पर विप्रजनों द्वारा परिंदे लगाए गए तथा गायों को गुड़ चारा खिलाया गया एवं सायंकाल अपने अपने घरों पर दीप प्रज्वलित कर कोरोना के अंधकार को दूर कर सकल विश्व का कल्याण करने की प्रार्थना की। इसी तरह ब्राह्मण युवा परिषद के अध्यक्ष भानु प्रकाश चतुर्वेदी व राजस्थान ब्राह्मण महासभा के तहसील अध्यक्ष शिवशंकर जोशी ने अशोक सर्कल पर मौजूद प्रतिमा पर पूजा अर्चना की। रामगढ़ पचवारा में समाज के लोगों व युवाओं ने सोशल डिस्टेंसिंग का खास ध्यान रखते हुए भगवान परशुराम की पूजा अर्चना व महाआरती करते हुए पूरे विश्व को कोरोना से बचाने की प्रार्थना की।
इस अवसर पर ब्राह्मण युवा मंडल अध्यक्ष सूरज कटारा, नवल कामदार, पंडित लवकुश पुजारी, विष्णु तिवाड़ी, रामजी लाल कटारा, विमल कटारा, राहुल कटारा, वरुण शर्मा सहित अनेक समाज बंधु उपस्थित थे। कोरोना संक्रमण से लालसोट को बचाने में जुटी है नारी शक्ति, ये है असली फील्ड कोरोना कर्मवीर। पिछले पंद्रह दिनों से कोरोना संक्रमण की गिरफ्त में फंसे लालसोट शहर से कोरोना वायरस की चेन को तोड़े जाने के लिए किए जा रहे प्रयासों में नारी शक्ति भी अपना पूरा योगदान दे रही है। शहर के सभी 25 वार्डों में कार्यरत आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, आशा सहयोगिनी व सहायिकाएं शहर के लोगों को इस महामारी से बचाने के लिए अपने घर परिवार की चिंताओं को भूलकर पूरे जी जान से जुटी हुई है। शहर में इस माह 11 अप्रैल को पहला कोरोना पॉजिटिव मामला बालाजी ढाणी से सामने आया था, जिसके बाद से ही सभी 25 वार्डों में कार्यरत आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, आशा सहयोगिनी व सहायिकाएं लालसोट शहर की एएनएम शकुंतला की अगुवाई में शहर के सभी वार्ड में घर घर सर्वे व स्क्रीनिंग के कार्य में जुटी हुई है। कोरोना संक्रमण लालसोट शहर में और अधिक नहीं फैले, इसके लिए वे भूख प्यास को भूलकर संक्रमण प्रभावित क्षेत्रों में भी अपनी जान हथेली पर रखते हुए घर घर जाकर बाहर आने वालों व खांसी जुकाम व बुखार से पीड़ित लोगों के बारे में जानकारियां जुटा रही है। इन्हीं जानकारियों के चलते चिकित्सा विभाग के कर्मचारी व अधिकारी संक्रमितों के संपर्क में आने वालों व अन्य संदिग्धों को चिन्हित करते हुए उन्हें जांच के लिए ले जाने का महत्वपूर्ण कार्य करते हैं। नारी शक्ति की अनूठी टीम को लीड करने वाली एएनएम शकुंतला ने बताया कि इस दौरान कई बार लोगों ने ठीक तरह से व्यवहार नहीं किया और कई जगह तो लोगों ने जानकारियां भी देने से मना कर दिया, लेकिन उसके बाद भी धैर्य व संयम से काम करते हुए लोगों का समझाया और उनसे जानकारियां जुटाई। उन्होंने बताया कि प्रतिदिन उनकी यह टीम सुबह 10 बजे महिला चिकित्सालय पर पहुंच जाती है और अधिकारियों के दिशा निर्देशों के अनुसार दिन भर घर घर सर्वे व स्क्रीनिंग करती है। उन्होंने बताया कि अब तक उनकी यह टीम सभी वार्डों का लगभग तीन से चार बार तक घर घर सर्वे कर चुकी है और यह कार्य संक्रमण को पूरी तरह लालसोट से विदा नहीं होने तक जारी रहेगा। वहीं दूसरी ओर ब्लॉक मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर धीरज शर्मा ने भी 25 वार्डों में कार्यरत आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, आशा सहयोगिनी व सहायिका के कार्यों की प्रशंसा करते हुए बताया कि उनके द्वारा जमीन स्तर पर जुटाई जानकारी काफी अहम साबित हुई है और इनके द्वारा अब बाईस हजार चार सौ बहत्तर घर का सर्वे करते हुए चार लाख पैंसठ हजार एक छिहत्तर लोगों की स्क्रीनिंग की जा चुकी है।